नमस्कार। आज रामचरितमानस की बात करेंगे। रामचरितमानस की बात इसलिए क्योंकि बिहार और उत्तर प्रदेश इन दो राज्यों में इसकी चर्चा शुरू हो गई है। इन दोनों राज्यों की दो बड़ी राजनीतिक पार्टियों के नेताओं ने इस पर सवाल उठाया है। इसको सामाजिक विद्वेष फैलाने वाला ग्रंथ कहा है और इसलिए इसके ऊपर पाबंदी की मांग की है। पहले भी इस तरह की बात उठती रही है रामचरितमानस को लेकर के, लेकिन कभी भी मुख्य धारा के विमर्श में यह बात नहीं शामिल थी, इसलिए इसके ऊपर इतनी गंभीरता से चर्चा करने की जरूरत नहीं महसूस हुई। लेकिन आज इस बात की जरूरत है कि जो रामचरितमानस को लेकर के सवाल उठाए जा रहे हैं उनका जवाब दिया जाए और उसके उसके तमाम पहलुओं की समीक्षा की जाए, उन तमाम पहलुओं का आकलन किया जाए कि ऐसा क्यों हो रहा है। तो इस समय अचानक जो ये बात हुई है, बिहार में राष्ट्रीय जनता दल के नेता चंद्रशेखर ने सबसे पहले ये बात कही, जो राज्य की सरकार के शिक्षा मंत्री हैं। सरकार का नेतृत्व तो जनता दल यू के नेता नीतीश कुमार कर रहे हैं, लेकिन राष्ट्रीय जनता दल बड़ी पार्टी है, उसके 80 विधायक हैं और उसके नेता हैं चंद्रशेखर जो शिक्षा मंत्री हैं। उन्होंने कहा कि रामचरितमानस की एक चौपाई का उन्होंने उदाहरण दिया और कहा कि उस चौपाई के आधार पर उन्होंने कहा कि यह सामाजिक विद्वेष फैलाने वाला ग्रंथ है। और उसके थोड़े दिन के बाद, कोई 10 दिन के बाद, ये बात उत्तर प्रदेश के एक नेता हैं स्वामी प्रसाद मौर्य, जो अभी समाजवादी पार्टी में है, वो भारतीय जनता पार्टी में भी रहे हैं और बहुजन समाज पार्टी में भी रहे हैं। उन्होंने कहा, उन्होंने रामचरितमानस की एक दूसरी चौपाई की मिसाल दी और कहा कि ये ये इस आधार पर उन्होंने कहा कि ये ग्रंथ बकवास है और इसके ऊपर पाबंदी लगा देनी चाहिए। उन्होंने ये भी कहा कि अगर कुछ चौपाइयों को हटाया जाए या हटाया जाए नहीं तो उसके ऊपर पाबंदी लगा दी जाए। तो ये बिहार में जो राष्ट्रीय जनता दल के नेता का कहना और समाजवादी पार्टी के नेता का कहना, दोनों पिछड़े समाज से आने वाले नेता हैं, दोनों पार्टियां पिछड़े समाज की राजनीति करने वाली पार्टी हैं, दोनों ने ऐसी चौपाई चुनी है जिसके आधार पर उन्होंने निष्कर्ष निकाला है कि ये ग्रंथ और तुलसीदास दोनों पिछड़ों के विरोधी थे। इस आधार पर उनका आकलन किया है, इस आधार पर उन्होंने अपना एक परसेप्शन, एक दृष्टिकोण सामने रखा है लोगों के। सवाल है कि क्यों अचानक इन दोनों राज्यों में दो बड़ी पार्टियों के नेताओं ने यह बात कही? तो इसका बहुत सिंपल जवाब है, बहुत सरल जवाब है, बहुत सीधा जवाब है, जिसके लिए किसी बहुत ज्यादा दिमाग लगाने की जरूरत नहीं है। ये विशुद्ध रूप से भारतीय जनता पार्टी को की जो हिंदुत्व की राजनीति है, अयोध्या में राम मंदिर की जो राजनीति है, उसकी काट के तौर पर यह बात कही जा रही है। सिंपल बात है, इसमें कोई बहुत दिमाग लगाने की जरूरत नहीं। जिस दिन Amit Shah ने, देश के देश के केंद्रीय गृह मंत्री ने यह ऐलान किया कि 1 जनवरी 2024 को अयोध्या में भव्य राम मंदिर बनकर तैयार हो जाएगा, गगनचुंबी राम मंदिर बनकर तैयार हो जाएगा, उसके तुरंत बाद ये हमले शुरू हुए हैं रामचरितमानस के ऊपर। तो ये भी समझने के लिए बहुत दिमाग लगाने की जरूरत नहीं है।
उन्होंने ये बात कही कि एक जनवरी 2024 को मंदिर का उद्घाटन होगा। उस ये कहते हुए उन्होंने Congress को और दूसरी विपक्षी पार्टियों को चुनौती दी और कहा कि वो लोग मंदिर नहीं बनने देना चाहते थे। फिर उनका इशारा ये था, उनके कहने का तात्पर्य ये था, जो निष्कर्ष ये था कि अगला चुनाव जो लोकसभा का होगा उसके पहले मंदिर भव्य राम मंदिर बनकर तैयार हो जाएगा। उन्होंने और कई मंदिरों का जिक्र किया। उन्होंने कहा त्रिपुर सुंदरी का भी मंदिर बन जाएगा। उन्होंने कहा कि काशी विश्वनाथ का कितना शानदार कॉरिडोर बना है, महाकाल लोक बना है, ये सब तम, तमाम बातें उन्होंने कही। और उसके तुरंत बाद, उसके थोड़े ही दिन के बाद ये राजद के नेता का बयान आया और उसके बाद समाजवादी पार्टी के नेता का बयान आया। लेकिन उसके इस, इस राजनीतिक पहलू पर, इस पूरे विमर्श के जो राजनीतिक पहलू हैं उस पर हम लोग बाद में बात करेंगे। पहले ये देखना है, पहले इसके दूसरे पहलू पर बात करनी है, जो एक एक देश का बड़ा बौद्धिक वर्ग भी है, जो विशुद्ध रूप से जातिवादी है, वो भी इस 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 बहस में कूदा है, इस विमर्श में कूदा है और इसकी अलग अलग तरह से आलोचना कर रहा है। तुलसीदास की भी आलोचना और उनकी रामचरितमानस की भी आलोचना। तो पहले इसका जो बौद्धिक पहलू है या जो धार्मिक सामाजिक पहलू है उस पर विचार करते हैं। अब इसमें जो एक चौपाई बताई है चंद्रशेखर ने, एक दूसरी चौपाई बताई है स्वामी प्रसाद मौर्य ने, एक तीसरी चौपाई किसी और ने बताई है, कुल मिलाकर के चार या पांच चौपाइयां हैं जिनको लेकर के सारी आलोचना हो रही है। अब पहले तो यह समझने की जरूरत है कि रामचरितमानस में कितनी चौपाई है। जो आम आदमी है, जो आम हिंदू है, उसको पता होगा। कुल एक हजार तिहत्तर चौपाइयां हैं, दस सौ तिहत्तर चौपाइयां हैं और तेरह हजार करीब, तेरह हजार के करीब लाइनें लिखी गई हैं रामचरितमानस में। बारह हजार आठ सौ के करीब, बारह हजार आठ सौ से कुछ ज़्यादा, मतलब तेरह हजार के करीब लाइनें लिखी गई हैं और एक हजार तिहत्तर चौपाइयां हैं। अब इन एक हजार तिहत्तर चौपाइयों में से अगर कोई चार चौपाई निकाल करके या पांच चौपाई निकाल करके उस पूरे ग्रंथ का आकलन करता है, उस पूरे ग्रंथ का मूल्यांकन करता है, तो इसको बेहूदगी के सिवा कुछ नहीं कहा जा सकता है। किसी भी ग्रंथ का आकलन उसकी समग्रता में होगा। उसको समग्रता में अगर किसी ने देखा है और तमाम तमाम एक हजार तिहत्तर चौपाइयों को पढ़ने के बाद उसमें जो अंतर्निहित बात है, उसका जो मर्म है, उसको समझा है और इस आधार पर दावा कर रहा है कि ये पिछड़ा विरोधी है या स्त्री विरोधी है या दलित विरोधी है, तब तो बात समझ में आती है। लेकिन मेरी गारंटी है कि चंद्रशेखर हो या स्वामी प्रसाद मौर्य हो, इन्होंने चार से ज्यादा चौपाई रामचरितमानस की नहीं पढ़ी होगी और इसके बावजूद वो उन चार चौपाइयों के आधार पर पूरे ग्रंथ का मूल्यांकन कर रहे हैं। तो एक तो ये ये बहुत गलत बात है और बहुत अच्छा नहीं कहा जा सकता। बौद्धिक नजरिए से इसको बहुत इसको खारिज कर दिया जाना चाहिए कि ये आलोचना का कोई मतलब नहीं है। दूसरा जो आलोचना का दूसरा इस इस आलोचना को निराधार साबित करने का जो दूसरा पहलू है वो ये है कि तुलसीदास 500 साल पहले हुए थे। 500 साल पहले जब देश में मुगल शासन था और बादशाह अकबर का राज था, उस समय वो रामचरितमानस की रचना कर रहे थे। तो आज के जो समकालीन सामाजिक मूल्य हैं, जो चेतना जागृत हुई है, वो चेतना या वो सामाजिक मूल्य उस समय एग्जिस्ट ही नहीं कर रहे थे, उस समय उनका कोई अस्तित्व नहीं था।
तो उस समय जिस चीज का अस्तित्व नहीं था, आज है, उसकी कसौटी पर आप कैसे उस, उस समय लिखे गए ग्रंथ का आकलन कर सकते हैं? जिस समय मोबाइल नहीं थे या टेलीफोन नहीं था या संचार के दूसरे साधन नहीं थे, तो उस समय लोग जिस जिस साधन का इस्तेमाल करते थे, आज उस साधन की खिल्ली आप कैसे उड़ा सकते हैं? तो ये वही काम हो रहा है कि एक एक जो सामाजिक मूल्य या जो सामाजिक चेतना उस समय एग्जिस्ट नहीं करती थी, ये जो तमाम बातें आज हो रही हैं, जो समाजवाद की बात हो रही है, मानवाधिकार की बात हो रही है, स्त्री अधिकार की बात हो रही है, ये सारी आधुनिक अवधारणाएं हैं जिनकी उत्पत्ति का काल 100, 150, 200, 250 साल है, इससे ज़्यादा पहले का नहीं है। अगर हम फ्रांसीसी क्रांति को ही एक आधार माने, जो गौरवशाली क्रांति हुई थी, रक्तहीन क्रांति फ्रांस की, और जिससे इक्वलिटी, लिबर्टी और फ्रेटर्निटी यानी समानता, स्वतंत्रता और बंधुत्व या भाईचारे का सिद्धांत निकला था, वो भी 250 साल पुराना है, उससे ज़्यादा पुराना वो भी नहीं है। जो वैज्ञानिक समाजवाद की अवधारणा पैदा हुई और कार्ल मार्क्स ने सारी दुनिया के सामने जो एक वर्ग भेद का और एक वर्ग का सिद्धांत रखा, वो सिद्धांत भी 200 साल से ज़्यादा पुराना नहीं है, उससे भी कम का है वो भी। तो ये तमाम और ये जो मानवाधिकार वगैरह की जो बातें हैं, ये 100 साल पुरानी भी अवधारणा नहीं है। तो इन जो 100 साल पुरानी है, आप मार्क्स के 300 साल पहले तुलसीदास हुए, जो फ्रांस की क्रांति हुई उसके भी 250 साल पहले, दो, दो सौ, ढाई सौ साल पहले तुलसीदास हुए। और ये जो मानवाधिकार और सामाजिक अधिकार और ये जो सामाजिक चेतना जागृत होने का जो काल है, इससे तो 400 साल पहले तुलसीदास हुए थे। तो ये जो आज की अवधारणा है, जो आधुनिक अवधारणा है, जो एकदम आधुनिक सिद्धांत है, उन सिद्धांतों के आधार पर, उस जागृत सामाजिक चेतना के आधार पर आप 500 साल पहले लिखे गए ग्रंथ का मूल्यांकन कर रहे हैं, और वो भी आधा अधूरा, उसमें लिखी गई चार बातों को, चार छह लाइनों को निकाल करके उसकी आलोचना कर रहे हैं। यह भी एक तरह की बेहूदगी है। तुलसीदास का जो की जो रचना है रामचरितमानस, वो लगभग सभी हिंदू घरों में सम्मान के साथ लाल कपड़े में लपेट कर रखी गई है। ये अलग बात है कि पढ़ा बहुत कम लोगों ने होगा, लेकिन अगर हर हिंदू घर में वो वो ग्रंथ पहुंचा, वो रचना पहुंची और उसको लाल कपड़े में लपेट करके श्रद्धा के साथ रखा गया, तो उसका कारण ये नहीं था कि किसी ने उसका बहुत प्रचार किया, उसकी किसी ने बड़ी मार्केटिंग की। तुलसीदास, मैंने पहले कहा कि जब ये रचना लिख रहे थे उस समय बादशाह अकबर का राज था, और उस समय किसी ने किसी ने इसका प्रचार नहीं किया। इस बात की कोई मिसाल नहीं है कि उस समय की जो, उस समय का जो शासन था, उस शासन ने तुलसीदास की इस ग्रंथ का प्रचार किया, या उसके बाद अंग्रेज आए, अकबर के वंशजों ने उसका प्रचार किया हो, या अंग्रेज आए उन्होंने प्रचार किया हो, या आज़ादी के बाद जो देश में Congress और BJP की सरकार बनी उन सरकारों ने प्रचार किया हो। कोई राज्याश्रय नहीं मिला था तुलसीदास को, और न किसी सरकार ने उनके रामचरितमानस का प्रचार किया था। इसके बावजूद हर घर में वो रचना पहुंची है, वो ग्रंथ पहुंचा है, तो ये उसकी शक्ति को दिखाता है, उसके कालातीत होने का संकेत है।
और उसकी सहज व्यापक स्वीकार्यता का संकेत है। उसका, उसके आधार पर आप कह सकते हैं कि किस तरह से उसको सहज रूप से तमाम लोगों ने स्वीकार्य किया, स्वीकार किया है। तो ये एक कसौटी होती है किसी भी ग्रंथ के मूल्यांकन का, की एक कसौटी ये होती है। पहली कसौटी जो मैंने बताई वो ये है कि आप समग्रता में मूल्यांकन करें, दो या तीन या चार चौपाइयों का आधार लेकर के उसका मूल्यांकन न करें। फिर तो उस आधार पर किसी के, किसी भी ग्रंथ को खारिज किया जा सकता है जो इन आधुनिक अवधारणाओं के पहले लिखी गई हैं। पश्चिम में अमेरिका और ब्रिटेन में कितने ही लेखक मिल जाएँगे जिनकी जिनकी लेख, जिनकी रचनाओं में गुलामों को लेकर के और महिलाओं को लेकर की ऐसी बातें लिखी गई हैं कि आज आज उस ग्रंथ को पूरी तरह से खारिज कर दिया जाए, जला दिया जाए। यहाँ तक कि आधुनिक समय में जो हिंदी के सर्वश्रेष्ठ कथाकार हुए मुंशी प्रेमचंद, उनकी कई कहानियों में, कई उपन्यासों में जो उनका स्त्रियों को लेकर के नजरिया है या दलितों के बारे में जो उन्होंने लिखा है, आज के कॉन्टेक्स्ट में अगर आज के संदर्भों से उसकी आलोचना करें तो उनके, उनकी कई किताबें जला दी जाएँगी। वो कई जगह स्त्री विरोधी और दलित विरोधी प्रतीत होंगे, कई जगह घनघोर जातिवादी दिखाई देंगे, लेकिन उस आधार पर प्रेमचंद का आकलन नहीं होता है, जबकि वो वो उनका काल 100 साल से भी पहले वो थे, हमारे सामने थे, उनको देखने देखने वाले लोगों ने उनको देख करके लिखा हुआ है। तुलसीदास 500 साल पहले थे। तो जो पहली कसौटी है वो ये है कि समग्रता में मूल्यांकन करें, उस कसौटी पर रामचरितमानस की तमाम आलोचना बेबुनियाद है। दूसरी ये है कि जो दूसरा जो पहलू है, दूसरा जो आधार है, पैमाना है, कसौटी है, वो ये है कि आप किस आधुनिक अवधारणा के आधार पर, जिस आधुनिक अवधारणा के आधार पर आप उसका आकलन कर रहे हैं, उस ग्रंथ का मूल्यांकन कर रहे हैं, वो उस समय एग्जिस्ट ही नहीं करता था, इसलिए उसके आधार पर भी आप उसकी आलोचना, उसका मूल्यांकन नहीं कर सकते हैं। जो तीसरा आधार है वो स्वीकार्यता का होता है, सहज स्वीकार्यता का होता है, और ये एक व्यापक समाज ने बिना किसी प्रचार के, बिना किसी राज्याश्रय के उस ग्रंथ को स्वीकार किया है, तो इसलिए उस, वो उस कसौटी पर भी आप उसकी आलोचना नहीं कर सकते हैं। एक चौथी बात यह है कि आज जो आलोचना करने वाले जितने भी लोग हैं, आप उनको देखें, वो तमाम ऐसे लोग हैं जिनके, जिन, जिनका, जिनका सारा विमर्श जाति से शुरू होता है और जाति पर खत्म होता है। मैं ये नहीं कह रहा हूं कि बहुत बुरी चीज है, जाति इस देश की सच्चाई है, खासतौर से हिंदू समाज की, तो उस, उस नजरिए से चीजों की व्याख्या होनी चाहिए। लेकिन कई लोगों ने एक स्ट्रक्चर बना रखा है कास्ट का, और उस स्ट्रक्चर में कोई भी बात होती है तो उस खांचे में उसको फिट करते हैं और अपना एक निष्कर्ष निकालते हैं। लेकिन चूंकि उनका जो तमाम चीजें हैं वो पहले से तय है कि वो, कि वो किस निष्कर्ष पर पहुंचना चाहते हैं, इसलिए, इसलिए भी उसको गंभीरता से लेने की जरूरत नहीं है ऐसे लोगों की आलोचना को। जो लोग आज, आज एक, एक बड़े भारी बौद्धिक विद्वान हैं, सोशल मीडिया में बड़ा लिखते रहते हैं, उन्होंने देश को बताया, तुलसीदास की जाति बताई। गोस्वामी तुलसीदास गोस्वामी थे तो एक, एक, एक सहज रूप से माना गया कि ब्राह्मण थे, लेकिन उन्होंने ये लिखा कि वो दुबे थे। वो बार बार सोशल मीडिया में लिखते हैं कि तुलसीदास दुबे, हर चौपाई के बाद लिखते हैं कि तुलसीदास दुबे। तो तुलसीदास दुबे थे, ब्राह्मण थे, ये वो बता रहे हैं जिनका अपना सारा विमर्श जाति के आधार पर होता है।
आज इस समय जाति को लेकर के जब इतनी जागरूकता है, ऐसी सामाजिक चेतना है, इस समय में वो घनघोर जातिवादी हैं, लेकिन वो एक्सपेक्ट कर रहे हैं, ये उम्मीद कर रहे हैं कि 500 साल पहले तुलसीदास क्यों जातिवादी हुए, 500 साल पहले तुलसीदास को जातिवादी नहीं होना चाहिए था। आज भले वो खुद जातिवाद की बात करें, सारी चीजें, सारी व्याख्याएं उनकी जाति आधारित हो, लेकिन वो चाहते हैं कि 500 साल पहले तुलसी को जातिवादी नहीं होना चाहिए था। और वो तुलसी जातिवादी थे, ये निष्कर्ष उनका सिर्फ 4 या 5 चौपाइयों को लेकर के समग्र ग्रंथ के मूल्यांकन पर नहीं है। तो इसलिए भी इस, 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 इसके पीछे की जो मंशा है वो सही नहीं है, ये साबित होता है। अब, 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 अब इसके राजनीतिक पहलू पर बात करते हैं, जिसका जिक्र मैंने पहले कर दिया था। ये विशुद्ध रूप से राजनीति है। ये जो ये, ये इस, इन दो राज्यों में इसलिए ये बात उठी है क्योंकि मंडल की राजनीति के का जो गढ़ है, जो आखिरी किला है, वो ये दो राज्य हैं। उसमें भी उत्तर प्रदेश में उसकी बुनियाद हिल गई है बुरी तरह से। मध्य प्रदेश में अभी, माफ करिएगा, बिहार में वो अभी इसलिए है क्योंकि मंडल की राजनीति जिन दो लोगों ने शुरू करने वाले जो दो शुरुआती लोग थे वो दोनों अभी जीवित हैं और बिहार की राजनीति उन दोनों के इर्द गिर्द घूम रही है। लालू प्रसाद और नीतीश कुमार दोनों अभी, अभी, अभी राजनीति में सक्रिय हैं, राजनीति की के, के केंद्र में हैं, उनकी बनाई पार्टी अभी मजबूत है, तो इसलिए वहां मंडल का आधार मजबूत है। और आबादी की भी संरचना ऐसी है कि वो मंडल की राजनीति का वहां आधार मजबूत रहेगा आने वाले दिनों में भी। तो इन्हीं दो राज्यों में ये चीज उठी है। इन्हीं दो राज्यों में रामचरितमानस की आलोचना इस आधार पर हो रही है कि वो पिछड़ा विरोधी ग्रंथ है और तुलसीदास पिछड़ा विरोधी थे। उसका कारण यह है कि अभी BJP ने जो ऐलान किया, Amit Shah ने ऐलान किया कि 1 जनवरी 2024 को मंदिर बनकर तैयार हो जाएगा, तो ये जो मंडल की राजनीति करने वाली पार्टियां हैं इनके कान खड़े हुए, इनको लगा कि ये एक बड़ा मुद्दा हो जाएगा चुनाव का। हालांकि होगा या नहीं ये उस समय पता चलेगा। मंदिर की राजनीति और मंदिर के मुद्दे पर अब BJP को वोट नहीं मिलता है। 1991 में पहली बार 1991 में, उन्नीस सौ नवासी और इक्यानवे के चुनाव में जरूर फायदा मिला था BJP को, लेकिन उन्नीस सौ बानवे में उस ढांचे के टूट जाने के बाद से कोई फायदा BJP को नहीं हुआ है उस मुद्दे का। इसके बावजूद एक आशंका हमेशा बनी रहती है दूसरी पार्टियों में, जो BJP विरोधी पार्टियां हैं उनमें एक आशंका रहती है कि इस मुद्दे को भुना सकती है, इस मुद्दे का लाभ ले सकती है BJP. तो अभी जो भव्य मंदिर बन रहा है जिसका जिक्र Amit Shah ने किया, तो इनको एक चिंता हुई इन दोनों पार्टियों को, जो मंडल की राजनीति करने वाली दोनों राज्यों की पार्टियां हैं, उनको लगा कि ये बड़ा चुनाव का मुद्दा हो सकता है 2024 में, तो उसकी काट कैसे करेंगे? तो उसकी काट ऐसे होगी कि इस पूरे ग्रंथ को, जिस ग्रंथ से राम को लेकर के इतना सम्मान देश के जन जन में फैला, राम आदर्श पुरुष हुए और उस उनके जन्म स्थान पर जो मंदिर बन रहा है, उस पूरी, उस पूरे ग्रंथ को ही उसकी साख बिगाड़ दो, उसको, उसको दुष्प्रचार करके उसको खराब ग्रंथ साबित कर दो, उसको पिछड़ा विरोधी साबित कर दो।
तो जब वो इससे पिछड़ा की राजनीति करने में बहुत आसानी होगी। जो BJP हिंदू को एकजुट करने की कोशिश कर रही है धर्म के नाम पर, राम के नाम पर या मंदिर के नाम पर, उस एकजुटता को तोड़ने का तरीका यही है कि धर्म के भीतर जाति के के प्रबल होने का प्रचार किया जाए। पहले सबसे पहले धर्म के बजाय जाति के को आधार बनाया जाए और उसमें भी धर्म का जो बड़ा ग्रंथ है जिसको लेकर के BJP राजनीति कर रही है उसकी साख बिगाड़ दी जाए, उसको पिछड़ा विरोधी साबित कर दिया जाए। तो ये एक बारीक सी राजनीति है इसके भीतर। हालांकि इसको समझने में कोई बहुत मुश्किल नहीं है, जरा सी जरा सा आप इसको देखेंगे, इसके राजनीतिक पहलू को देखेंगे तो ये बात समझ में आ जाएगी। जैसे जिस तरह से नब्बे के शुरुआती दशक में मंडल की राजनीति की काट में जब मंडल आयोग की सिफारिशें लागू की गई तो उसकी काट में मंडल की यानी मंदिर की राजनीति शुरू हुई और लालकृष्ण आडवाणी रथ यात्रा लेकर के निकले थे। उस समय BJP को लगा था कि ये मंडल के नाम पर जातियों की गोलबंदी में तो BJP खत्म हो जाएगी, तो इस जातियों की गोलबंदी के बरक से क्या बड़ी तस्वीर बनाए, क्या बड़ी लाइन खींचे जिससे BJP को फायदा हो। तो वो बड़ी लाइन धर्म का था, हिंदू धर्म का था और अयोध्या में राम मंदिर का था। तो उस पर राजनीति की थी। कमंडल के बरक्स उस समय मंडल और मंदिर की राजनीति BJP ने की थी। अब वो राजनीति स्टैब्लिश हो गई है। वो राजनीति भारत की, वो राजनीति उस आधार पर जो राजनीति हुई है वो इस देश के अभी का जो राजनीतिक विमर्श है उसके केंद्र में है। भारतीय जनता पार्टी उस आधार पर, उस राजनीति के आधार पर आज भारत की केंद्रीय राजनीतिक ताकत है और उसको रिप्लेस करना बहुत मुश्किल है अभी, कम से कम अगले पांच दस साल बीस साल तक उसको केंद्रीय ताकत से हटाना, सरकार से हटाना अलग चीज है, हो सकता है चुनाव हार जाए वो अलग चीज है, लेकिन वो केंद्रीय ताकत रहेगी। जिस तरह से Congress पार्टी पहली बार उन्नीस सौ सड़सठ में राज्यों में Congress की हार का सिलसिला शुरू हुआ था और सतहत्तर में पहली बार Congress केंद्र की सत्ता से रिप्लेस हुई थी, लेकिन उसके बाद दशकों तक Congress भारत की राजनीति की केंद्रीय ताकत रही थी। उसी तरह से BJP हारे या जीते, लेकिन अगले कई दशक तक वो भारत की राजनीति में केंद्रीय ताकत रहेगी, उसको वहां से रिप्लेस करना मुश्किल है। तो अगले चुनाव में किस तरह से उसको कमजोर किया जाए वो इसी आधार पर होगा। अगर आप रामचरितमानस को, तुलसीदास को को बदनाम करें, उनकी साख बिगाड़ें, उस आधार पर होने वाली राजनीति की साख इसी से बिगड़ेगी। मंदिर की काट तभी होगी जब उसके मुकाबले उस ग्रंथ को, जो मूल ग्रंथ है, उस ग्रंथ को पिछड़ा विरोधी बता करके और जाति का, की राजनीति का दाव साधा जाए। धन्यवाद। कृपया हमारे चैनल के साथ जुड़िए, लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकॉन जरूर दबाइए।